एंड स्क्रोल करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आपको exit community का option देखने को मिल जाएगा दोस्तों आपको simple सा यह exit community वाले option पर click कर दे रहा है तो दोस्तों मैं इस पर click करता हूँ इस पर click करने के बाद यहाँ पर आपको सबसे first number पर exit वाले option पर click कर दे रहा तो दोस्तो क्या आपको भी WhatsApp पे किसी थ्रेंट में WhatsApp Community Group में एड़ कर दिया है दोस्तो WhatsApp Community Group सेम सेम WhatsApp Group के जैसा ही हो जाए दोस्तो अगर आप चाते हो WhatsApp Community Group से बाहर आना लेकिन दोस्तो आपको बाहर आना नहीं आ रहा है तो दोस्तो आपको WhatsApp Community Group से कैसे बाहर आना है आज की इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल असान तारीके से step by step सारा प्रोसेस बताने वाला हूँ तो दोस्तो बस आप बने रहो मेरे वीडियो में दूसरयान तक और दोस्तो अगर आप मेरे चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेर आकें को आप पे प्रेस कर दो ताके मेरे आने वाले वीडियो का अपनी स्ना कर पाओ तो दोस्तो चलते हैं हमेशा कितर अपने मॉबाइल फोन की स्क्रीन पे बिन आपका time waste किये हुए तो दोस्तो जैसा कि आप यहां पे देख सकते हो मैं अपने मॉबाइल फोन की स्क्रीन पे आ चुका हूँ दोस्तो आपको यहां पर अपने वाट्सप के community group से आपको बाहर आने के लिए यहां पर दोस्तो आपको simple सा अपने WhatsApp application को open कर लेना है तो दोस्तो जैसा कि आप यहां पे देख सकते हो मैं यहां पर अपने WhatsApp application को open कर लेता हूँ दोस्तो यहां पर अपने WhatsApp application को open करने के बाद यहां पर आपको simple सा दोस्तो फोरा सा scroll करना है कुछ इस तरह से नीचे की तरफ देन दोस्तों यहाँ पर आपको group का option देखने को मिलेगा जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो आपको simple सा यह groups वाले option पर click करना है दोस्तों मैं इस पर click कर देता हूँ दोस्तों इस पर click करने के बाद यहाँ पर आपके mobile phone में जितने भी group होंगे यहाँ पर आपको सारे group सो हो जाएंगे और दोस्तों what's up community group से आपको बाहर आना है तो दोस्तों यहाँ पर आपको simple सा यह community वाले option पर click कर देना है यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर भी आपको communities लिखा हुआ दिख जाएगा so इसपर मैं click करता हूँ दोस्तों इसपर click करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो जो जो group community group में add है यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से दिख जाएगा दोस्तों आपको यहाँ पर community group से बाहर आने के लिए आपको यहाँ पर simple सा दोस्तों Announcements वाले option पे click करना है यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तो लिखावा है Announcements तो दोस्तो मैं इस पर click करता हूँ इस पर click करने के बाद दोस्तो यहाँ पर आपको simple सा सबसे उपर की तरफ यहाँ पर click कर देना है जो भी group का नाम आपको दिख रहा है दोस्तों मैं इस पर क्लिक करता हूँ इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप स्क्रोल करते हुए नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पर आपको नीचे कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा जैसे कि दोस्तों नौर्माली किसी भी गुरूप से बाहर आने के लिए, यहाँ पर आपको सबसे नीचे की तरफ exit गुरूप का option देखने को मिलता है, यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको कुछ भी देखने को नहीं मिल दा होगा, दोस्तों आपको यहाँ पर community गुरूप से बाहर आना है, तो मैं यहाँ से बैक आ जाता हूँ, यह एरो पर क्लिक करके, यहाँ से बैक आने के बाद दोस्तों, फिर से यहाँ से आपको बैक आ जाना एक बार और, तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ, इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों, यहाँ पर आपको सिंपल सा सबसे नी को दोस्तों मैं इस पर क्लिक कर देता हूं इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहां पर आपको simple सा scroll करते हुए नीचे की तरफ आना है और नीचे आने के बाद यहां पर आपको exit group का option देखने को मिलेगा जैसा कि आप यहां पर देख सकते हो आपको simple इस पर क्लिक करता हूँ इस पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको फिर से एक्जिट वाले ओप्शन पर उपर की तरफ क्लिक कर देना है दोस्तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तो आप यहाँ पर WhatsApp गुरूप से बाहर आ जाओगे यहाँ पर आपको सिंपल सा दोस्तो यह Delete Group वाले Option पर क्लिक कर देना है यह Delete Group वाले Option पर क्लिक करते ही आपके Mobile Phone से यह Group डिलिट हो जाएगा दोस्तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ Delete Group वाले Option पर इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको फिर से Delete Group वाले Option पर क्लिक कर देना है तो दोस्तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ इस पर क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे mobile phone से whatsapp group delete हो चुका है यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर आपको communities बना हुआ दिखेगा यहाँ पर आप देख सकते हो तो आपको simple चा यह जो option दिख रहे हैं आपको simple चा इस पर click करना है तो दोस्तों मैं इस पर click करता हूँ इस पर click करने के बाद दोस्तों यह community से बाहर आने के लिए आपको simple चा फिर से यहाँ पर यह announcements वाले option पर click करना है दोस्तों तो दोस्तों मै इस पर क्लिक करता हूँ, इस पर क्लिक करने के बाद, यहाँ पर आपको first number पे यह जो community का नाम है, इस पर आपको क्लिक कर देना है, तो दोस्तों मैं इस पर क्लिक करता हूँ, इस पर क्लिक करने के बाद, दोस्तों, यहाँ पर आपको exit community का option देखने को नहीं मिलेगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो आपर नहीं दिख रहा है कुछ भी या फिर डिलेट कम्यूनिटी तो आपको सिंपल सा थोरा सा स्क्रोल डाउन करना है और यहाँ पर आपको दोस्तो एक option देखने को मिलेगा community का यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर announcement से लिखा हुआ है तो आपको सिंपल सा यह community वाले option पर क्लिक करना है दोस्तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तो यहाँ पर आपको स्क्रोल करना है थोरा सा जैसा क्या आप यहाँ पर देख सकते हो मैं यहाँ पर थोड़ा से स्क्रोल कर रहा एंड स्क्रोल करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आपको exit community का option देखने को मिल जाएगा दोस्तों आपको simple सा यह exit community वाले option पर क्लिक कर देना है तो दोस्तों मैं इस पर क्लिक करता हूँ इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सबसे first number पे exit वाले option पे क्लिक कर दे रहा है तो दोस्तों मैं इस पर क्लिक करता हूँ इस पर क्लिक करते ही दोस्तों आप वर्टसप के community group से बाहर आ जाओगे दोस्तों आपके mobile phone से WhatsApp Community Group वो delete हो जागा पूरी तरह से जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ से गायब हो चुका है मैं यहाँ पर chat वाले section पर आता हूँ इस पर आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर स्रिफ WhatsApp Group है यहाँ पर देख सकते हो आप और दोस्तों यहाँ पर WhatsApp Community Group डिलीट हो चुका है यहाँ पर आप देख सकते हो यह गुरूप से बाहरा आने के लिए Simple समय गुरूप के नाम पर क्लिक करता हूँ इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो नीचे की तरफ exit group का option देखने को मिल रहा है और दोस्तों WhatsApp Community Group में exit group का option यहाँ पर सामने में नहीं दिखता है जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो तो दोस्तों आप भी कुछ किस तरह से WhatsApp के Community Group से बाहर आ सकते हो अपने mobile phone से WhatsApp Community Group को डिलीट कर सकते हो तो दोस्तों बस यही थाजगा वीडियो मुझे उम्मीद है मैंने वीडियो में आपको सब कुछ अच्छे से बताया है वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे नहे थे तो चैनल को सब्सक्राब कर लो मिलते हैं किसे नहे वीडियो में किसे नहे टॉपिक के साथ तब तक के लिए बाइ बाइ टेख के एर